देश की संसद सबसे बड़ी है, इसीलिए ये सवाल होता है ना।
पक्का। हम नहीं, हम भी मान रहे कि संसद बड़ी है और ये
कच्चा आप बोलते होंगे, कच्चा मैं नहीं बोलती।
नहीं नहीं, हम भी हम भी पार्लियामेंट को ही बड़ा मानने।
हाँ, मेरी बात पक्की है।
गोदाम देश में पहले बन गए, पार्लियामेंट में कानून बाद में बने। क्या व्यापारी को पता था, उद्योगपतियों को कि हम गोदाम बना लेंगे बड़े बड़े सस्ती जमीन खरीद के, और हम पार्लियामेंट पे कहीं उनका कब्जा तो नहीं हो गया पार्लियामेंट में? ऐसा नहीं लगता कि देश की पार्लियामेंट पे बड़े उद्योगपतियों का कब्जा हो गया हो? ऐसा लगता है कि आपको भी?
सवाल है कि आपको जन समर्थन इकट्ठा करना होगा, आप कैसे वो कर पाएंगे? आंदोलन आप वहां पर करते हैं, आपके साथ लोग रहते हैं और ये, ये सरकार की उसकी वजह से परेशानियां थी, लेकिन किस हद तक आप पहुंच पाएंगे?
हाँ। हाँ।
अब ये भी तो पूछा जाता है ना कि आप कांग्रेस के टिकट पर खतौली से लड़े, आप सीट नहीं जीत पाए, आप कैसे योगी को हरा देंगे?
ना।
इस पर क्या जवाब होगा?
ना, हम कहाँ हराने के, हम क्या किसी को हराने जिताने की बात कर रहे हैं? हम तो अपनी बात कह रहे हैं। बात कहना भी देश में गुनाह है क्या कुछ? बात कहना अगर देश में गुनाह हो तो बता दो भाई। लेकिन जीत जाएंगे ये। इनका कोई कैंडिडेट बीजेपी सरकार का कोई कैंडिडेट हारेगा, सर पे टिकट डीएम उसको जीत का देगा, पक्का देगा। लोग का
चुनाव आयोग, चुनाव आयोग पर उंगली उठा रहे हैं आप।
नहीं, मैं तो सपोर्ट हूं, मैं तो भाई राज्यसभा को भी प्रणाम करूं और मैं कोर्ट को भी प्रणाम करूं।
जो लोग वोट देते हैं, अपने नाखून पर स्याही लगाते हैं, वो सब नकली है।
मैं तो मैं मैं तो मैं तो बता रहा ना, पता है, आप बता दो ना क्या क्या हुआ।
जो चुनी हुई सरकारें हैं वो बेमानी है।
दो कैंडिडेट जिला पंचायत में जीतेंगे और अध्यक्ष उनका बनेगा। क्या क्या हुआ एक बार जरा दिखा भी दो। किसी की दिखा, पता है जनता को पता, आपको भी पता।
आप बता दो ना। आपने कहा कि कोई जीते कोई हारे, आपने कहा
कोई हारे जीतेगा सर पे टिकट मिलेगा बीजेपी वाले को।
तो प-, ममता दीदी कैसे बंगाल में जीत गई फिर?
कहाँ? उत्तर प्रदेश में तो यही तो यहाँ मैं यही तो कह रहा कि वहां तो ठीक था उनका मिजान।
बंगाल में, अरे बंगाल में कैसे ममता दीदी जीत गई? वहां क्यों नहीं बीजेपी की सरकार बन गई? ठीक था, और यहाँ कोई ठीक नहीं है।
हाँ, चोटे कटवा, वो कटवा का गंजा भर्ती अभियान चला वहां तो,
हम्म,
गंजा भर्ती अभियान वो भी दिखा दो
सब दिखा रहे हैं, हमारा देखकर ही आप यहाँ पर बोल पा रहे हैं, सब दिखाते हैं।
ना, ना दिखा, आप दिखाते कुछ नहीं। गंजा भर्ती अभियान चला वहां पे, अगर ना चलाओ तो बताओ।
आपको लगता है कि 24 घंटे एक Rakesh Tikait Channel खोल दिया जाए तब ठीक रहेगा मीडिया, तब यही, यही भड़ास है दिल में, वरना इतने गुस्से में कहां बात करते थे।
नहीं नहीं, मैं तो नहीं, ना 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 ना, आप गुस्से में कहा, गुस्से में तो आप हो, आप आप सब, आप सब कागज पत्तर, सारे कागज पत्तर देखो, आंदोलन देश का,
पहले लाइन से ही गुस्से में बैठे हो आप, कभी प्रिंसिपल बताते हो, कभी कुछ बताते हो। सवाल है सर कि आंदोलन को कैसे मजबूत किया जाए, किसान कितने आपके साथ हैं, थोड़ा ठंडा करो दिमाग, सोचो कि क्या करना है।
मैं ये कह रहा हूं,
डिफीट बीजेपी आप ही ने बोला है ना, बीजेपी को हराओ। हम किसी पार्टी के समर्थन में नहीं जाएंगे, लेकिन बीजेपी को हराने के लिए प्रचार करूंगा।
मैं ये कह रहा हूं कि अभी क्या चुनाव है, चुनाव तो आठ महीने बाद में है।
कहा था नहीं कहा था?
हमने तो दवाई की बात करी कि दवाई कहां कहां मिलती है।
लखनऊ को दिल्ली बना दूंगा, क्या मतलब है?
और जब प्रमोशन ना करेगा लखनऊ का, नहीं लखनऊ का अगर प्रमोशन ना करना हो तो भाई वो बताओ आप, अगर ये दिल्ली बन जाए लखनऊ तो कोई ऐतराज है आपको?
करिए करिए, नहीं करिए, बिल्कुल आपको जो करना है आप कीजिए, आप देश के स्वतंत्र नागरिक हैं।
नहीं बताओ ना। देखो हमने कहा ये ये गांव का किसान है, सीधा भोला है, इसको ज्यादा जानकारी नहीं, ये दवाई देता है, उस दवाई से ठीक होता है। कुछ पार्टियों को दिमाग की बुखार है, उनका बुखार उतरेगा तीन साल में। बंगाल में दवाई दी तो उनसे कुछ आराम हुआ, कुछ रिएक्शन हुआ, कुछ दवाई इनको यहां मिलेगी, कुछ अलग अलग जगह मिलेगी। हमारा इलाज भी है, हमारा इलाज होता है पार्लियामेंट में, वहां बड़े बड़े डॉक्टर हैं, हमारा इलाज वहां पे है। लेकिन कुछ पार्टियों का इलाज गांव में है, लोग तैयार बैठे हैं, इन्हें गांव में भेजो, दिमाग की बुखार है, तीन साल तो लगेंगे, ठीक आराम मिलेगा इनको पूरा।
और ये छह महीने में क्या होगा?
है जी?
ये छह महीने वाला इलाज कैसे निकलेगा?
कौन सा?
यूपी में भी तो चुनाव है।
हमने चुनाव की कहाँ बात करी, हमने तो इलाज की बात करी।
आपकी दवाई में दम है या नहीं है कैसे पता चलेगा?
अच्छा आन तो दो, अभी तो ये कानून वापसी हो जाए।
ये लो, दोनों तरफ से बैटिंग करेंगे, उधर जाके कहते हैं कि आने दो फिर बता देंगे, फिर इधर भी आके बैटिंग कर लेते हैं, हम तो कुछ ना कह रहे।
मैं ये कह रहा कि ये तो कह रहा कि कानून की बात कर ले, अभी यहाँ गन्ना भुगतान की बात कर ले।
हम्म।
मुख्यमंत्री जी हरियाणा के मुख्यमंत्री से कमजोर थोड़ा है अपने यहाँ के मुख्यमंत्री। वहां दस सीटें हैं, यहाँ अस्सी सीटें हैं। वहां पैंतीस रुपए हार्स पावर बिजली का रेट है, यहाँ एक सौ पिछहत्तर है। इनको जरा कम तो कर लेने दो। वहां भी, भी इनकी सरकार है, यहाँ भी इनकी सरकार है।
जाट वोटों पर जरा मैं स्पेसिफिकली बात कर रही हूं।
न जाट पे मैं करता ही नहीं बात, मेरा उस क्वेश्चन पे ही नहीं, किसान की बात करो आप। आप जहां घुमा कर ले जाना चाहते हो ना, मैं वहां जाता ही नहीं। मुझे क्या पता आप मुख्यमंत्री जी आए उनसे, वे किस जाति के हैं?
ठाकुर हैं,
ठाकुरों की बात करी उनसे?
हर तरह के सवाल किए हमने।
नहीं नहीं करी, हाँ किससे करी?
हमने ब्राह्मणों पर भी आज चर्चा की क्योंकि वो चुनावी मुद्दा है। दरअसल देखिए, शक का इलाज होता नहीं है, शक की कोई दवाई नहीं है टिकैत साहब।
हमें करता ही नहीं, मुझे पता नहीं ना। ना ना, हम हम किसान पे बात करेंगे, आप किसान पे बात करेंगे ना ना, मुझे पता है किसके क्या क्या बीमारी है, मुझे पता।
आपकी, आपके चश्मों पर शक का पर्दा लग गया है, उसका इलाज आप ही को ढूंढना पड़ेगा। मैं अगले सवाल पर जाती हूं। देखिए, 2013 के बाद जाट और मुस्लिम उसके बाद मिलकर वोट करते थे पश्चिमी उत्तर प्रदेश में।
हाँ हमें नहीं पता ना, हम तो किसान की बात करेंगे, हम तो पूरे देश की बात करेंगे।
तो आप यहां पर जो आंदोलन कर रहे हैं, आपका उद्देश्य क्या है?
उद्देश्य है हमारा गन्ना भुगतान, हमारा आलू का किसान जो आत्महत्या कर रहा है, हमारा गेहूं का किसान जो वहां पे रामपुर का एक ही डाटा दिया है, पूरा डाटा है हमारे पास में, दिखाने की हिम्मत है किसी की दिखा दो।
हम्म।
रामपुर में, वो रामपुर में जो धान पैदा होता है वो बिहार में पैदा होता है और खरीद होती है रामपुर में।
फिर वही बात, आप हिम्मत दिखाओ, हिम्मत बहुत है, टीवी पर लाइव चल रहा है सब, दिखाओ ना।
अरे हिम्मत तो दिखा रहा है ना, मैं दिखा तो रहा है ना हिम्मत, हम दिखा तो रहे ना। उसकी सीबीआई जांच करवा दो, अकेले रामपुर की एमएसपी पे जांच करवा दो। प्रधानमंत्री जी कहते हैं एमएसपी थी, है और रहेगी। और धान बिक रहा है आठ सौ रुपया क्विंटल। मार दिया किसान, मर गया किसान, मर गया। गांव में जाकर पूछो हालात क्या क्या है, जाओ तो एक बार गांव में।